जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपका दोस्त आशीर्वाद। यह कक्षा आपको Infinity1 Academy की तरफ से दिलाई जा रही है, जिसमें आज हमारा जो एक वीडियो इसकी हमारी डल चुकी है या पार्ट टू होगा जो अंतिम होगा, जिसमें हम वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में अध्ययन करेंगे। यह कक्षा टेंथ की इकोनॉमी है जिसको आज हम अध्ययन करेंगे, जिसमें हमने सारी चीज़ देख लिया था। Globlisation And The Indian Economy के बारे में हमने प्रवेश करा था, हम प्रवेश किए थे और प्रवेश करके हमने देखा था कि किस तरह से जो एलपीजी की अवधारणा, एलपीजी की अवधारणा यानी उदारीकरण की अवधारणा भारत ने अपने इकोनॉमिक्स में समावेशित किया था। तो ये एलपीजी क्या थी? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड Globlisation, जिसको नाइन्टीज के दशक में, डिकेड ऑफ नाइन्टीज, इंडिया ने इसको एडप्ट करा। भाई कारण क्या थे इंडिया को एडप्ट करने के? इंडिया को एडप्ट करने के कारण थे कि इन पे आईएमएफ द्वारा कुछ शर्तें लागू की गई थी, क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था महज आठ दिनों की खाने और खजाने की भारत के पास बची हुई थी, जिसके कारण से हमने देखा पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के बारे में भी अध्ययन करा कि वह उस समय जो हमारे, वह एक बहुत अच्छे अर्थशास्त्री है और मनमोहन सिंह के बारे में अगर आज उनके बारे में विदेशों में भी पढ़ाई होती है, और जो मनमोहन सिंह है वह भारत में अभी आपने देखा कि दस साल प्रधानमंत्री के पद पर भी कांग्रेस के तरफ से रहे हैं, ठीक है। तो उसके बाद क्या कहता है, जरा हमने देखा था कि भारत में करीब सन उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रारंभ में प्रारंभ से नीतियों में कुछ दूरगामी परिवर्तन किए गए। सरकार ने यह निश्चय किया कि भारतीय उत्पादों के लिए विश्व के उत्पादों से प्रतिस्पर्धा करने का समय आ गया है, जिसमें हमने कहा कि जो इंडिया की प्रोडक्शन थी, जो भी इंडिया की प्रोडक्शन थी उसको वर्ल्ड के प्रोडक्शन से कंपैरिजन करने की अब जरूरत आ गई है। यानी हमको नेहरू चचा को त्यागना होगा, त्यागना होगा और यह उदारी, उदारी बाबा को, उदारीकरण को अपनाना होगा, अपनाना होगा। यह सारी चीज हम ध्यान में ला दिए थे, क्योंकि यह हमारे पास महज आठ दिन का खाना खजाना था, हमारी स्थिति दयनीय थी, जिसके कारण हमें कर्ज की जरूरत थी। वर्ल्ड बैंक हमको लतिया दिया, धकिया दिया, नहीं दिया। उसी के बाद हमको कर्ज देने का काम आईएमएफ ने किया, जिसकी अपनी कुछ शर्तें थी। शर्त पे उन्होंने कहा कि आप नेहरू मॉडल को त्यागिए और निजी कंपनियों को ज़्यादा से ज़्यादा भारत में आने का मौका दीजिए, क्योंकि नव नवनिर्मित राष्ट्र थे हम, तो जिसके कारण से ऐसा कहा गया था, ठीक है। आगे देखिए कहता है, starting around 1991 some far reaching changes in policies were made in India The government decided that the time had come for Indian Indian progress. Uh, to complete with the producers producers around the global it felt that competitions world improve world improve and performance of producers within the country since the world have uh, to improve their quality. और हम अपनी क्वालिटी को, क्योंकि कहा कि जब 19 के दशक थे तो इग्गा दुग्गा मोबाइल की कंपनी हुआ करती थी। उस समय याद है कि एक बीएसएनएल था, एक अपनी इंडिया की बीएसएनएल बीएसएनएल था, इसका नाम था भाई साहब नहीं लगेगा, इसको कहा जाता था भाई साहब नहीं लगेगा, बहुत अच्छा नाम था, भाई साहब नहीं लगेगा। भाई नहीं लगेगा तो फिर बीएसएनएल क्यों हुआ? इसको भारत की दूरसंचार निगम लिमिटेड कहते थे, इसका फुल फॉर्म। लेकिन इसमें क्या था कि भाई साहब नहीं लगेगा। आप जब फोन की करते इसमें ट्विंग ट्विंग ट्विंग, ये ट्विंग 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 करते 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 एक डेढ़ घंटा रिंग जाता, ऐसे करके यह रिंग तकरीबन पंद्रह मिनट होता, अगला का जवाब आता हेलो, अगला कहता हेलो के बोले छहु, कहाँ से बोले छहु। तो ये हेलो का जो अंतराल होता था, ये हेलो पहुंचने में जिस तरह से बचपन में आपको याद होगा कि आप सलाई का कवर लेकर के या दूसरी तरफ एक बोलता था तो कान में आवाज जाता था, तो उस चीज को आप ध्यान दीजिए, उससे उससे भी घटिया ही भाई साहब नहीं लगे था, उसका तो आवाज क्लियरली धागे के माध्यम से चला जाता था, लेकिन ये भाई साहब नहीं लगेगा क्या था, पैक पूरे खत्म हो गई, टू जी नेटवर्क था उस समय। अब जिसे फेसबुक आया बाद में आया, तो मान लो कि टू जी दो हज़ार के आसपास बता रहा हूँ, फेसबुक खुला, आपने पेज जैसे अपना आईडी बनाया, अभी फेसबुक का आईडी बनाने में महज पंद्रह से बीस सेकंड में एक आईडी क्रिएट हो जाता है। उस समय एक फेसबुक के आईडी बनाने में, हाँ उस समय एक फेसबुक के आईडी बनाने में मेरा जो आईडी बना था उसको विश्वास नहीं करोगे आठ घंटा लगा था फेसबुक के आईडी में। वो आईडी में ऐसे हो रहा था, नाइन दाबे तो नाइन होता तीन मिनट में, छह दाबे तो होता तीन मिनट में, इस तरह से उसमें समय लगता था। टेक्नोलॉजी का अभाव था, क्योंकि हम विश्व बाजारों में प्रतिस्पर्धा के मामले में पीछे थे, दुनिया हमसे आगे थी, और केवल भाई साहब नहीं लगेगा के बाद एयरटेल चाचा आ गए। जब एयरटेल मार्केट में आए तो इनकी एक जो लाइफ टाइम प्लानिंग थी, पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये में लाइफ टाइम प्लानिंग होती थी।
और कॉल उठाने का डेढ़ रुपया नहीं, उठाने का तीन, उठाने का भी डेढ़ रुपया और करने का भी तीन रुपया, डेढ़ रुपया, ऐसे ही कुछ इनका प्लानिंग था। तो उस समय इंडिकॉम की फोन चलती थी, टाटा इंडिकॉम की डंडी वाली फोन चलती, टोटी वाली, हेलो, एक टोटी निकल रहता था अंटीना के तौर पर, वो अंटीना भी फेल हो जाता था, पकड़ में नहीं करता था। तो ये सारी दुविधा थी जिसको दूर करते करते यह जब एलपीजी भारत ने अपने यहाँ एडप्ट किया, लिबरलाइजेशन, लिबरल किसको, अपनी उदार नीति को बढ़ाना, मतलब जो सरकार की जो पॉलिसी है उसको उदार करना, ज्यादा से ज्यादा चीजों को प्राइवेट को आने देना, ऑफर देना, आइए हमको लीजिए, आइए हमको लीजिए, यानी ऑफर दे रहा है कि हमारे यहाँ से वस्तु को आप उत्पाद कीजिए, प्रोडक्शन बढ़ाइए। फिर आपने देखा कि फिर कहा ग्लोबलाइजेशन, क्योंकि यह विश्व एक बाजार बन चुका था, वैश्वीकरण हो चुका था, इसी कारण से, ठीक है, इतना समझ गए आप। आगे देखिएगा, इसके बाद कहा कि अंत अतः विदेश व्यापार एवं विदेशी निवेश पर से अवरोध में काफी हद तक हटा दिया गया। मतलब जो कहा था कि आप देखे थे कि ज्यादातर अगर किसी की व्यापार को अगर अवरोध करना है तो टैक्सेशन को बढ़ा देंगे, कर ठोप देंगे, तो टैक्सेशन जब बढ़ाएंगे तो उनका विश्व व्यापार क्या होगा, कमेगा। स्वाभाविक है कि अगला ज्यादा से ज्यादा कोई भी मल्टीनेशनल कंपनी जो होती है एमएनसी, वह चाहती है ज्यादा से ज्यादा अपने लाभ को आगे बढ़ाना, ठीक है। चलिए, अतः विदेश व्यापार एवं विदेशी निवेश पर से अवरोध को काफी हद तक हटा दिया गया और इसका अर्थ है कि वस्तुओं का आयात निर्यात सुगम से, सुगमता से किया जा सकता था और विदेशी कंपनियां यहां अपने कार्यालय और कारखाने स्थापित कर सकती थी इन अ इंडिया, ठीक है, इंडिया में। उसी चीज को कहा था, barriers of the foreign trades and the foreign investment were removed, removed to a large extent. This meant that goods could be imported, sorry, imported, हाँ, imported and exported easily and also foreign and जो foreign होते थे, foreign क्या कहता है, हम्म, foreign companies could set up factories and offices here, यानी इंडिया में वे आसानी से इन सब चीजों को स्टेबल कर सकते थे। उससे पहले अभी जैसे मोदी सरकार आई है तो लगभग जितने भी हमारे यहाँ जो नाइनटीन सिक्सटीज का जो अभी लॉ चलता है वही चल रहा था अंग्रेजों के जमाने का। भारत बन गया सत्तर से पचहत्तर साल हो गए, लेकिन लॉ हम किसका लेके जी रहे हैं, अंग्रेजों का जी रहे हैं। तो मोदी सरकार के आने के बाद कहती है सरकार ने डेटा पता नहीं क्या कहा है, सरकार ने कहा है कि हमने चौदह सौ सोलह सौ कानूनों को खत्म किया, पुराने कानून को, इसीलिए जीएसटी लाया। जीएसटी, जीएसटी का फुल फॉर्म होता है गुड्स डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो जीएसटी लाया। जीएसटी के माध्यम से सरकार ने क्या करा, जीएसटी के माध्यम से सरकार ने जैसे टैक्सेशन का चार पांच स्लेब बना दिया, चार स्लेब बना दिया, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, जो वस्तु पर, जैसे लग्जरियस आइटम है, जैसे कार लेने जाइएगा तो आप सपोर्ट that एक लाख का कार लीजिएगा, मतलब एक लाख की कार होती नहीं है, एक लाख का कार लीजिएगा तो आपको अट्ठाईस हजार सरकार को देना पड़ेगा बोनस में। अगर मान लीजिए एक करोड़ का कार्ड लेते हैं तो अट्ठाईस लाख सरकार को देना पड़ेगा। ये भाई क्या लूट मच रहा है। पेट्रोल डीजल गैस को नहीं ला रहा है सरकार, क्योंकि सबसे बड़ा इनकम है। दारू को भी ले आया इसमें, दारू जो वाइन चलता है उसको भी ले आया इसी में, जीएसटी में नहीं ला रहा। सरकार को चलाने के लिए धन की आवश्यकता होती है, इन सब चीजों को अगर वह जीएसटी के तहत ले आती है तो धन का सोर्स इनकम तो कमेगा, गवर्नमेंट की कमेगी, इन्हीं माध्यमों से उसको इसमें नहीं लाया जा रहा है। आगे देखिए फिर क्या कहता है, सरकार द्वारा अवरोध अथवा प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया उदारीकरण के नाम से जानी जाती है। कहा रिमूविंग बैरियर्स और the restrictions set by the government is the what is the known as liberalisation. उसको हम लिबरलाइजेशन के नाम से जानते हैं, जो बैरियर्स वगैरह गवर्नमेंट जो हटाई उसको, ठीक है। कहा विश्व व्यापार संगठन, यह देखिएगा, यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एक है ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना, इसकी स्थापना 1 जनवरी 1995 को, 1 जनवरी 1995 को इसकी स्थापना हो गई थी, इसकी स्थापना की गई थी। देखिएगा मराकेश समझौता के तहत इसकी स्थापना की गई थी। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ एक ऐसा संगठन है जिसका उद्देश्य, हाँ इसको शॉर्ट में डब्ल्यूटीओ बोलते हैं, WTO world trade, world trade organisation, ठीक है, डब्ल्यूटीओ। इसकी स्थापना कब हुई? यह व्यापार को देखरेख करता है, विदेशी, विदेशी और देशी व्यापार को देखरेख करता है कि किसका बैलेंस कितना है और कौन देश पे किसका व्यापार ज्यादा भारी है, ठीक है। यानी विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ एक ऐसा संगठन है जिसका ध्येय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है, जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसको लिबरलाइजेशन की तरफ बढ़ाना है, यानी उदार बढ़ाना बनाना है, और विकसित देशों की पहल पर शुरू किया गया विश्व व्यापार संगठन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित नियमों को निर्धारित करता है और यह देखता है कि इन नियमों का पालन हो। जैसे अगर कश्मीर, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश ही सबसे सेब जाता है, ठीक है, तो सबसे अच्छी क्वालिटी की हम वस्तु बाहर भेजते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट मतलब भेजना, इंपोर्ट मतलब मंगाना। तो सबसे अच्छी क्वालिटी की फल या जो भी है सब्जियां या एक्सेट्रा एक्सेट्रा हम भेजने का काम करते हैं। क्यों?
क्योंकि खराब चीज़ तो हम बाहर नहीं भेज सकते हैं, क्योंकि बाहर के देशों में आप जानते हैं कि हाइजीन को ज़्यादा, आपके हेल्थ को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया गया है। इंडिया की तरह नहीं है कि बच्चे अगर जैसे दिल्ली जैसे शहरों में रहते हैं, जो पीजी वाले हैं खाना खिलाते हैं, तो यह सड़े गले रात में जब मार्केट ख़त्म होता है, सड़े गले सब्जी खरीद करके ले जाते हैं, दस रुपये में बोरा भर के ले जाते हैं, वही बच्चे को सप्ताह भर खिलाते हैं। तो यहाँ हाइजीन फैक्टर नहीं रखता है, यहाँ पेट भरना फैक्टर रखता है। क्यों? क्योंकि हम डेवलपिंग कंट्री है। और डेवलप्ड कंट्री के पास क्या होता है, उनके पास हाइजीन मेंटेन का, उनके पास हाइजीन मेंटेन का, उनके पास हाइजीन मेंटेन के लिए देखना होता है। हमारे पास हाइजीन नाम का कोई चीज ही नहीं है, हम तो भेड़ बकरी की तरह जी रहे हैं, लाइफ को तो वो लोग जी रहे हैं। हमारे यहाँ जब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, अगर घर में दो लाख एक लाख रुपए का महीना आने लगता है तो हम ऑल्टो या मारुति सुजुकी का कार्ड लेते हैं, ऑल्टो या मारुति सुजुकी का कार्ड लेते हैं, जो सब परिवार बैठ करके पांच सात आदमी लद करके किसी के शादी में गए तो अरे नया गाड़ी लिए हैं, नया गाड़ी लिए हैं, देखिए ना ये तो अभी तो फूल वाला उतरबे नहीं किया है। अगर विदेश में अगर जैसे अभी एक खिलाड़ी का जो एक्सीडेंट हो गया था, उत्तराखंड के थे, हाँ हाँ पंत साहब, तो उनकी गाड़ी जो पंत साहब की थी करोड़ रुपए की थी, धक्का लगा बैलून फूल गया, बेचारे बच गए, मतलब एयर बैग उसके खुल गया। एयर बैग हैंडल पे भी होता है, सीट वीट पे सब में होता है, सब होता है, सब खुल गया, वो बेचारे निकल गए, बच गए। मारुति सुजुकी टकराता ना तो वो गुब्बारा फूट जाता है कि उसका एयर बैग खुलता नहीं है। एयर बैग लगा जैसे स्पर्श हुआ ना, जैसे टच हुआ तो 10 सेकंड 5 सेकंड में खुल गया। अब मारुति सुजुकी टकराएगा ना तो एयर बैग हमको लगता है कि एयर बैग रह जाएगा और मारुति सुजुकी का एयर बैग नहीं खुले। फॉरेन कंट्री में क्या होता है कि जैसे लोग कमाने लगते हैं, पैसे आने लगते हैं, अमेरिका वगैरह में है कि एक बच्चा जैसे आप पढ़ रहे हैं, जब तक आपको जॉब वगैरह नहीं लगी है तब तक सरकार आपको 500 डॉलर प्रति मंथ देगी, 500 डॉलर पॉकेट खर्च के लिए। भारत में सरकार अगर पंद्रह सौ रुपया दे दी ड्रेस के लिए तो कहेगी हम तो ड्रेस के लिए पंद्रह सौ रुपया देते हैं, किसानों को दो हजार रुपया देते हैं, हमारा छह हजार रुपया किसानों के लिए देते हैं। भाई साहब आपके ने किसानों को दिया, किसानों को कहाँ से दिया? किसानों का पैसा किसानों को दिया, उनकी फसल पे सब्सिडी जो आप कहते हैं, फसल वगैरह हुआ, अब फसल करने के लिए दिए। अब जो फसल वही मार्केट में अगर एक पॉलिशदार चावल जाता है, एक सौ रुपये किलो वह चावल बिकता है, ठीक है, एक सौ रुपये किलो, डेढ़ सौ रुपये किलो चावल मिलता है, और उस किसान के यहाँ से पच्चीस रुपये छब्बीस रुपये ये धान उठ करके चला गया और वही चावल मार्केट में तीन गुने चार गुने दाम पर। तो आप सरकार को आप कहाँ से कृषि को दो हजार रुपया दिए हैं? कहते हैं कि हम दिए हैं दो हजार छह हजार साल में देते हैं, ठीक है।
लेकिन एक तरह से अगर देखा जाए तो जिनके पैसे हैं उनको दिए जाते हैं। सरकार कौन बनाया? हम बनाए। पैसा किसका था? हमारा था। एक बच्चा जो जन्म लेता है वो भी साला हगीज का पैसा देता है, हगीज से लेकर के एक जो इंसान मरता है वहां तक वो पैसा देता है टैक्स के। हगीज लेते हो उस कंपनी पर टैक्स थोपा गया है, जो कंपनी पर टैक्सेशन है वह टैक्स तुमसे लेता है, अपने बाप कौन से कंपनी देगा? नहीं, आपसे लेता है। आप कुरकुरे खाते हैं वहां टैक्स देते हैं, चिप्स पर टैक्स देते हैं, यहां तक कि होटल में जाते हैं वहां भी बारह परसेंट आपको टैक्स देना पड़ता है। टीवी लेते हैं अठारह परसेंट टैक्स देना पड़ता है, चार चक्का लेते हैं अट्ठाईस परसेंट टैक्स देना पड़ता है, आटा लेते हैं उसको भी रखा गया था लेकिन हटा दिया गया, पांच परसेंट उस पर भी दिया जाता था। किसान को टैक्स दिया? नहीं दिया। जीएसटी के माध्यम से किसान को भी तो पांच परसेंट में से दो परसेंट पहुंचाना चाहिए था, कोई नहीं पहुंचाया। सब कहने के लिए तो कहने का मतलब है कि फॉरेनर जो होते हैं वह अपनी हेल्थ हाइजीन को ज्यादा मेंटेन करते हैं। ब्रिटेन की बात है, मैं एक पढ़ रहा था बुक, आज से तकरीबन काफी दिन हो गए, आठ दस साल पहले। एक, एक वर्कर जो कंपनी में काम करता है उसके जॉब का टाइमिंग था आठ से दस, मतलब उसको छह बजे छोड़ना था। कंपनी ने उसको दो घंटा रोक लिया, एक्स्ट्रा काम दे दिया, ओवर टाइम। उस बंदे ने कंप्लेंट डाला, उसको एक मिलियन डॉलर दिया मुआवजा। उस कंपनी ने एक मिलियन, एक मिलियन डॉलर उसको मुआवजा दिया। आपको हमको क्या देगा? है? भेड़ बकरी की तरह खटा चला खटा, भेड़ बकरी की तरह खटाएगा। यही फर्क होता है उनमें आप में। आपको कहा कि मारुति सुजुकी लीजिएगा, वो मारुति सुजुकी नहीं लेंगे, वो गाड़ी भी लेंगे, पॉर्श लेंगे, बीएमडब्ल्यू लेंगे या फोर्ड की कोई लग्जरियस गाड़ी लेंगे कि उनको धक्का भी लगे तो उनकी जिंदगी सेफ हो जाए। आप तो बस ट्रैक्टरों पर बैठ के लोग यहाँ यात्रा कर लेता है दो दो तीन तीन सौ किलोमीटर। लेकिन दोनों के बीच में यही फर्क होती है कि डेवलपिंग कंट्री में लोग चार लाख पांच लाख गाड़ी खरीद लिए और पूरे परिवार घूम लेते हैं, लेकिन जो फॉरेनर्स होते हैं, फॉरेनर्स होते हैं मतलब विदेशी, जो विदेश दूसरे देश वाले जो डेवलप हैं, डेवलपिंग तो छोड़ दो, भारत से भी बुरी स्थिति लोगों के हैं बहुत ज़्यादा। pakistan देखो, डेढ़ सौ दो सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये किलो आटा बिक रहा है, हैं? ढाई सौ रुपये किलो पेट्रोल, मतलब ढाई सौ रुपये लीटर पेट्रोल मिल रहा है। इस तरह से करके उसकी स्थिति है। तो स्थिति दयनीय है, हमसे भी बदतर लोगों का है। एक रुपया में छह को पाकिस्तानी मुद्रा खरीद लेंगे, तो स्थिति बद से भी बदतर है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन फिर भी हम जिस मेंटलिटी से जी रहे हैं, आगे आगे बढ़ रहे हैं, उन सब चीजों को ध्यान में देखते हैं तो ओए रुक जाना वहां, कहला उतना रायता फैलाई जा रही है यार।
पूरा लग रहा है सब बीमारी इसी को हो गया है। कितना बीमार हो? ओ इधर तू बैठ जाना, इधर ही तू बैठ जाना, अंदर बैठ जा। सब बीमार तुम ही हो गई हो, कहाँ से इतना बीमारी आ गया है? जा भाई जल्दी जा। समझ में आ रहा है? मजा आ रहा है? नहीं? देखिएगा, बैठ जा भाई, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा। ठीक लग रहा है क्लास? कल से ज्यादा अच्छा लग रहा होगा आज। वो अपने ऊपर होता है अच्छा बनाना। तो सारी बात समझ गए। हम हाइजीन को मेंटेन नहीं करते हैं, हम किसी भी तरह खा पी लेते हैं। रोड पर चलते हुए जो पैकेजिंग नहीं रहती है, न शीशा में बंद है न कुछ भी है, उसको भी पा लेते हैं। जैसे देखते हैं समोसा रोड पर भी, ओए समोसा जिलेबी ला, हम लोग बिहार वाले भैया बिहार में कैसे कर, समोसा जिलेबी मिला, पांग दिए, पूरा पांग दिए। और छोड़िए, दिल्ली में शहर में मोमोज देखते हैं, रोड पर गाड़ी चल रहा है 110 की स्पीड में, अब मोमोज लोग खाए जा रहे हैं। ये सारे हाइजीन के लिए अच्छा नहीं होता है, यह हार्मफुल होता है आपके लिए। तो इन सब चीजों को भी मेंटेन करें, ठीक है, तब एक सभ्य समाज का निर्माण होगा। आगे देखिए, इतना समझ गए। अब जो एक गैट था, प्रशुल्क एवं व्यापार का सामान्य समझौता का स्थान लिया गया। इसको जो डब्ल्यूटीओ पहले है, ध्यान दीजिएगा, इस डब्ल्यूटीओ को जी ए टी ई गेट लिखा जाता था, गेट को बदल करके डब्ल्यूटीओ बना, ठीक है। तो कहता है, देखिएगा, गैट यह 23 देशों का संगठन था उस समय। इसमें पहले 23 देश मिलकर के इसको बनाने का काम कर रहे थे गैट को, ठीक है। फिर उसी चीज को कहता है, यह अंतरिम समझौता के रूप में गैट 1 जनवरी 1948 में, यानी यह भी 1 जैन 1948 में अस्तित्व में आया था। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर समाप्त हुई थी उसके बाद यह अस्तित्व में आया था, ठीक है। आगे देखिएगा, चलिए इसके इतिहास के बारे में कुछ गैट के बारे में जान ले, व्यापार से संबंधित है तो इसलिए जानना जरूरी है। क्या है, कहता है कि इतिहास का सबसे व्यापक समझौता final act embodying the results of the Uruguay round of multilateral trade negotiation 15 April 1994 of 123 countries, यानी 123 देश के व्यापार मंत्रियों द्वारा हस्ताक्षरित हुआ और यह डब्ल्यूटीओ की आधारशिला पड़ी। इस जब यह पहले कितना था 100, इसमें कहा गया वर्ल्ड ट्रेड 123 देशों का संगठन हो गया। आज यूएनए का टोटल एक सौ चौरानवे देश इसके सदस्य हैं, जिसको मान्यता है देश के तौर पर, ठीक है।
आगे देखिएगा, तो आधारशिला बना और गेट औपचारिक रूप से उन्नीस सौ पंचानवे के अंतिम में विघटन हो गया और यह गैट जो था, गैट 1995 में टूट गया, बिखर गया। आगे देखिएगा, फिर देखिएगा डब्ल्यूटीओ मुख्यालय इसका जिनेवा में है। इसका मुख्यालय डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय मतलब एक मुख्य स्थान जहां होता है उसी को मुख्यालय कहते हैं, तो यह जेनेवा में है, यह जेनेवा में है। और उसके बाद हम देखते हैं कि मार्च 1914 से इसके सदस्य बढ़कर के 190 या 159 हो गए थे 2014 में, और फिर आगे बढ़कर के यह 160 हो गए, ठीक है, यह बढ़ गए और प्लस चार और सदस्य इसमें बढ़ गया, चार और लास्ट वाला इसका अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान भी व्यापार कर सकता है इसके माध्यम से, ठीक है, तो यही होता है। चलिए आगे देखिएगा, अब भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव यानी impact of globalisation in India, तो इसके इंपैक्ट की अगर हम बात करते हैं तो कुछ इस तरह से हुए कि वैश्वीकरण जब प्रारंभ हुआ तो आपको बताया था कल कि बड़ी कंपनी एमएनसीज वगैरह उसका छोटे कंपनी में मर्जर होना हमने देखा। ट्विटर देखा कि ईगो के चक्कर में ट्विटर को बर्बाद कर दिया गया। ऐसी बहुत सारे उदाहरण हैं कि भारत में जिसको भारत या विदेशों में भी मर्जर कर दिया गया। क्यों? बड़ी कंपनी छोटे कंपनी को एडप्ट इसलिए करती है कि यह प्रोडक्शन करके उनका टैग लगा करके ठप्पा और उसको मार्केट में बेचने का काम करते हैं, ठीक है, इसके कारण से। आगे देखिएगा, कहता है इसी में भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव, तो वैश्वीकरण के अगर प्रभाव की बात करते हैं तो आपको ध्यान देना होगा कि जो ग्लोबलाइजेशन के इम्पैक्ट हुए वह छोटे उद्योगपति, हथकरघा, व्यापारी, इन सब चीज़ों को, व्यापारी तो छोड़ दो, छोटे हथकरघा यानी हाथ से बनाने वाले, इन सब चीज़ों को स्पॉइल कर दिए, बर्बाद कर दिए, यह अस्तित्व में नहीं बन सके। और छोटी कंपनियों का भी इसमें बेड़ा गर्द हो गया, छोटी कंपनी का बेड़ा गर्द हो गया, जिसमें आपने देखा कि बड़ी-बड़ी कंपनियां आने के बाद चीज़ों को सस्ते में बेचने का काम करती है और छोटी कंपनी को लागत अधिक लगता है, इसलिए वह छोटी वस्तु, जैसे चीन के बने खिलौने, चांदनी चौक पे जाओगे तो तीस रुपए का जेसीबी मिल जाता है, तीस रुपए के कार मिल जाते हैं। और वही चीज़ अगर इंडियन कंपनी बनाती है तो आपको उस वस्तु को खरीदने के लिए तीन सौ रुपया देना पड़ेगा, ढाई सौ रुपया देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमारी लागत जो है अधिक आती है चीन की अपेक्षा। कारण क्या है? जैसे मान के चलिए आज हमने एक लेबर को अपने यहाँ हायर किया है या 100 लेबर को हायर किया है, 100 गुने 500 कुल मिलाकर कितना हो गया? पचास हजार समथिंग यही हो जाएगा। रे तीन दुगो सुनना ही दुगो सुनना ही पचास हजार हो गया। यह वन डे का है, ध्यान दीजिएगा, यह वन डे का लेबर कॉस्ट है, एक दिन का लेबर कॉस्ट है, एक दिन का लेबर कॉस्ट है, एक दिन का लेबर कॉस्ट है। और इनका प्रोडक्शन करना था, मान के चलिए वन थाउजेंड, वन थाउजेंड इनको कार प्रोडक्शन करना था और यह कार प्रोडक्शन कर दिए वन थाउजेंड के जगह पर पांच थाउजेंड। ले बेटा बेचते रहिए जिंदगी जब तक ना चलता। इंडिया को देखिएगा, यही काम इंडिया को करना पड़ा। इंडिया ने यही प्रोडक्शन इंडिया को भी करना था। इंडिया को जरूरत थी पचास कार की, या मान के चलिए एक सौ कार की। तो इंडिया वाले ने क्या करा कि हम यहाँ एक सौ कार ही बनाए, लेबर का कॉस्ट हमको वही पड़ेगा। और क्या है कि सब लेबर का अपना अपना काम होता है, किसी का नट कसना, किसी का कुछ कसना, किसी का कुछ करना, मशीन से ही तो अलग अलग होता है। तो कॉस्ट हमारी वही पड़ी, तो हमारी कॉस्ट इसकी अपेक्षा अधिक पड़ी कि नहीं? यह मान के चलिए इसकी कॉस्ट लागत एक की अगर कार की पड़ती है, सपोर्ट डेट अगर दस लाख पड़ती है, तो हमारी तो कॉस्ट ही पंद्रह लाख पड़ेगी, तो हम सस्ता कहाँ से बेचेंगे? तो फर्क यही पड़ जाता है कि चीन द्वारा वस्तुओं का अधिक से अधिक उत्पादन कर दिया जाता है, प्रोडक्शन कर दिया जाता है, और अधिक प्रोडक्शन होगी तो आज नहीं तो कल बिकेगा ही ना जी, लेबर तो फिर नहीं लगाना पड़ेगा, लेकिन हमको फिर से लेबर लगाना पड़ेगा, जिसके कारण से हमारी वस्तुओं के दाम बढ़ते रहेंगे। ठीक है, देखिएगा सपोर्टेड की साल भर पहले किसी वस्तु का निर्माण, निर्माण करते हैं और उस वस्तु का निर्माण में आज लेबर का पाँच सौ रुपया कॉस्ट है, लेकिन साल भर बाद अगर वही वस्तु अगर उसी लेबर को हम करते हैं तो उसका कहीं लेबर कॉस्ट सात सौ रुपया हो जाए तो दो सौ रुपया तो वैसे भी बढ़ेगा, लेकिन वो सब तो इसका लेबर भी नहीं लगेगा क्योंकि वही रेट में वही काम हो गया। इसी चीज को देखते हैं तो देखिए कहता है उत्पादन और श्रमिकों को वैश्वीकरण का एक सामान्य प्रभाव नहीं पड़ा और पहला विगत 20 वर्षों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने भारत में अपने निवेश में वृद्धि की है, और जिसका अर्थ है कि भारत में निवेश करना, जो भारत है इंडिया में निवेश करना उनके लिए लाभप्रद रहा है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने शहरी इलाकों में उद्योगों जैसे कि सेलफोन, मोटर गाड़ियां, इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों, ढेर ठंडे या ठंडे पेय पदार्थों, कोको कोला, ये सब आप देखते हैं ना, इन सब का ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में उत्पादन करने का काम किया है। उसी तरह से देखते हैं यह, ठीक है। As a result these peoples today enjoy which higher standards of living than was possible earlier. क्या हुआ? फर्स्टली तो हमने देख लिया, फिर देखते हैं इसमें कहता है कि औद्योगिक क्षेत्रों जिन्हें विशेष आर्थिक क्षेत्र कहा जाता है की स्थापना की जा रही है और विशेष आर्थिक क्षेत्र ईसीजेड जिसको बोलते हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन बोलते हैं, ई एसीजेड को, sorry S E Z, special economy zone यानी विशेष आर्थिक क्षेत्र बोलते हैं, ठीक है, की स्थापना की जा रही है और विश्व स्तरीय सुविधाएं, बिजली, पानी, सड़क परिवहन, भंडारण, मनोरंजन और शैक्षणिक सुविधाएं उपलब्ध होनी चाहिए, ठीक है। इन सब चीजों का जहां पर रहते हैं तो मनोरंजन भी तो जरूरी होता है। आगे दूसरा, अनेक शीर्ष भारतीय कंपनियां बड़ी बड़ी प्रतिस्पर्धा से लाभान्वित हुई है। Secondly, several of the top Indian companies have been able to benefits from the increased competition, ठीक है। उसके बाद इन कंपनियों ने नवीनतम प्रौद्योगिकी और उत्पादन प्रणाली में निवेश किया और अपने उत्पादन मानकों को ऊंचा उठाया और कुछ ने विदेशी कंपनियों के हाथों विदेशी कंपनियों के साथ सफलतापूर्वक सहयोग कर लाभ अर्जित किया। कहा कि बड़ी कंपनी छोटी कंपनी के साथ मिल गई और उत्पादन कर रही है, उसका ठप्पा लगा लिया, ठप्पा लगा करके वस्तुओं को बेचे जा रही है, बेचे जा रही है। चलिए उसी चीज को कहा, they have invest in newer newer technology and productions methods and raises their productions standards. Some have gained from successful collaborates with foreign companies. ठीक है, फिर आगे कहा, वैश्वीकरण ने कुछ बड़ी भारतीय कंपनियों को बहुराष्ट्रीय कंपनियों के रूप में उभरने के योग्य बनाया है और टाटा मोटर्स मोटर गाड़ियां, इन्फोसिस आईटी यानी रैनबैक्सी दवाइयां, एशियंस पेंट्स पेंट्स हाँ पेंट्स, उसके बाद सुंदरम फर्स्टर्न हाँ फास्टर्न्स यानी नट और बोल्ट की कंपनी है। कुछ ऐसी भारतीय कंपनियां हैं जो विश्व स्तर पर अपने क्रियाकलापों का प्रसार कर रही है, ठीक है। जैसे टाटा कंपनी है, आप देखते हैं कि लगभग दुनिया के सुई से लेकर के नमक तहात सब कुछ मिलता है टाटा कंपनी, एरोप्लेन भी है, सब कुछ है। अब तो फिर जो भी हाल फिलहाल जो नेविगेशन जो हुआ था उसमें देखे कि उनको मिल गया उनका जो पुराना खोदा संपत्ति था। उसी तरह कहा कि globalisation has enabled some large Indian companies to Emerge as a multi, हाँ, उसके बाद मल्टीनेशनल्स देमसेल्व्स खुद, यानी Tata Motors, automobiles, in Infosys, IT, Ranbaxy etcetera etcetera, इसने आपने देखा। फिर देखा वैश्वीकरण ने सेवा प्रदाता कंपनियों, विशेष करके सूचना और संचार प्रौद्योगिकी वाली कंपनियों के लिए नए अवसरों का सृजन किया, हाँ सृजन किया है। और भारतीय कंपनी द्वारा लंदन, लंदन कंपनी के लिए, कंपनी के लिए, ठीक है, काम किया गया है। फिर उसके बाद देखते हैं कि चूंकि वैश्वीकरण अब एक सच्चाई है, तो वैश्वीकरण को अधिक न्याय संगत कैसे बनाया जा सकता है। न्याय संगत वैश्वीकरण सभी के लिए अवसर प्रदान करेगा और यह सुनिश्चित भी करेगा कि वैश्वीकरण के लाभों में सबकी बेहतरी हिस्सेदारी, सबकी बेहतर हिस्सेदारी हो सके। उसके बाद सरकार इसे संभव बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। इसकी नीतियों को केवल धनी और प्रभावशाली लोगों को ही नहीं बल्कि देश के सभी लोगों के हितों का संरक्षण करना चाहिए। The government can play a major role in making this possible. ठीक है, its policies must protect the interest not only of the rich and the powerful but all the peoples in the country. सभी लोगों के लिए इसको बनाया जा सकता है। आगे कहता है नए अवसरों का सृजन किया है। भारतीय कंपनी द्वारा लंदन स्थित कंपनी के लिए पत्रिकाओं का प्रकाशन और कॉल सेंटर इसके उदाहरण है कि इंग्लैंड के या बड़ी-बड़ी कंपनियों के कॉल सेंटर भारत में है, यहाँ रोजगार कमा रहे हैं, यह सब सृजन करता है जॉब, इसके उदाहरण हैं। इसके अतिरिक्त आंकड़ा प्रविष्ट डाटा यानी एंट्री, डाटा एंट्री, लेखाकरण, प्रशासनिक कार्य और इंजीनियरिंग जैसी कई सेवाओं भारत जैसे देशों में अब सस्ते में उपलब्ध हैं और विकसित देशों को निर्यात की जा सकती है। ठीक है, कहा Globalisation has also created new opportunities for companies providing services, particularly those involving IT. The Indian companies producing, producing a magazines for the London-based companies and call centers are some examples. हाँ, besides a host of services such as data entry, accounts in accounting, administrative task, engineering are now being done cheaply in countries much, uh, such a, such as India and are they exported to the developed countries. ठीक है, देखा कॉल सेंटर ये सब के माध्यम से यहाँ भी रोज़गार सृजन हो रहा है, यहाँ के लोग बाहर जाकर के भी काम कर रहे हैं, इस तरह से हम उसको देखते हैं। देखिएगा, प्रतिस्पर्धा और अनिश्चित रोज़गार क्या होता है? कहता है कि वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के दबाव ने श्रमिकों के दबाव के दबाव ने श्रमिकों के जीवन को व्यापक रूप से प्रभावित किया है और बढ़ती स्पर्धा, प्रतिस्पर्धा के कारण अधिकांश नियोक्ता इन दिनों श्रमिकों को रोज़गार देने में लचीलापन पसंद करते हैं, यानी फ्लेक्सिबिलिटी पसंद करते हैं। और इसका अर्थ है कि श्रमिकों को रोज़गार अब सुनिश्चित है। न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष, the struggles for a fair globalisation, जिसमें कहा कि उपयुक्त प्रमाण यह संकेत करते हैं कि वैश्वीकरण सभी के लिए लाभप्रद नहीं रहा है और शिक्षित, कुशल और संपन्न लोगों में वैश्वीकरण से मिले नए अवसरों का सर्वोत्तम उपयोग किया है। दूसरी ओर अनेक लोगों को लाभ में हिस्सा नहीं मिला है। इसमें बहुत से लोग वंचित भी रह गए हैं। जैसे हमने कहा कि कुटीर उद्योग, हाथ से बने जितने भी करघरी वगैरह थे, इन सब चीज़ों को भी उससे नुकसान भी पहुँची है। तो यह कक्षा आपकी संपन्न हुई। हम अगली कक्षा में पुनः मिलेंगे। तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।